एक बार एक हलचल भरे शहर में डेविड नाम का एक व्यक्ति रहता था। डेविड एक असाधारण उपहार के साथ एक साधारण व्यक्ति था। उसके पास प्रेरणा की अटूट भावना थी। अपने जीवन के हर पहलू में उत्कृष्टता हासिल करने की उनकी अथक इच्छा उन्हें जानने वालों के बीच प्रसिद्ध थी। छोटी उम्र से डेविड ने प्रेरणा की शक्ति और किसी की नियति को आकार देने की क्षमता की गहरी समझ विकसित की थी। एक प्रेरक व्यक्ति बनने की डेविड की यात्रा बचपन में ही शुरू हो गई थी। एक मामूली घर में पले बढ़े, उन्होंने अपने माता पिता को विभिन्न चुनौतियों से जूझते देखा। अपनी कठिनाइयों के बावजूद उन्होंने हमेशा सकारात्मक दृष्टिकोण बनाए रखा और डेविड को अपने सपनों का पीछा करने के लिए प्रोत्साहित किया। उनके अटूट समर्थन ने उनके दिल में एक बीज बोया, एक बीज जो बाद में उनके रास्ते में आने वाली किसी भी बाधा को दूर करने के दृढ़ संकल्प में खिल गया। जैसे ही डेविड ने अपनी किशोरावस्था में प्रवेश किया, उसे कई असफलताओं और निराशाओं का सामना करना पड़ा। सफलता का मार्ग बाधाओं से भरा लग रहा था, लेकिन उन्होंने निराशा के आगे घुटने टेकने से इनकार कर दिया। इसके बजाय उन्होंने किताबों की ओर रुख किया, सेमिनारों में भाग लिया और सफल व्यक्तियों के साथ उलझे रहे जो उनकी खोज में उनका मार्गदर्शन कर सकते थे। डेविड ने महसूस किया कि प्रेरणा केवल प्रेरणा का एक अस्थायी विस्फोट नहीं था, यह आत्म सुधार और व्यक्तिगत विकास के लिए आजीवन प्रतिबद्धता थी। समय के साथ डेविड की लगन रंग लाए। उन्होंने अपनी पढ़ाई में उत्कृष्ट प्रदर्शन किया, छात्रवृत्ति हासिल की और एक प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय से स्नातक की उपाधि प्राप्त की। लेकिन वह यहीं नहीं रुका। ज्ञान और उपलब्धि के लिए एक अतृप्त प्यास से प्रेरित होकर उन्होंने उद्यमिता की यात्रा शुरू की। डेविड के पहले व्यावसायिक उद्यम को असफलताओं और वित्तीय कठिनाइयों का सामना करना पड़ा, जिससे कई लोग उसके निर्णयों पर सवाल उठाने लगे। हालांकि वह अपने पसंदीदा प्रेरक उद्धरणों और अन्य सफल उद्यमियों की कहानियों से प्रेरणा लेते हुए दृढ़ बने रहे, जिन्होंने समान चुनौतियों का सामना किया। दृढ़ संकल्प के माध्यम से वह ज्वार को मोड़ने और अपने संघर्षरत उद्यम को एक संपन्न कंपनी में बदलने में कामयाब रहे। डेविड की असाधारण प्रेरणा और अटूट भावना के बारे में चर्चा होने लगी। जीवन के सभी क्षेत्रों के लोगों ने उनका मार्गदर्शन और समर्थन मांगा। वह एक गुरु बन गए, जिन्होंने अनगिनत व्यक्तियों को अपने सपनों को अटूट दृढ़ संकल्प के साथ आगे बढ़ाने के लिए प्रेरित किया। डेविड के प्रेरक भाषणों और कार्यशालाओं की अत्यधिक मांग थी, जिसने दुनिया भर के दर्शकों को आकर्षित किया। लेकिन अपनी सफलता के बीच भी डेविड विनम्र बने रहे। उनका मानना था कि प्रेरणा केवल व्यक्तिगत उपलब्धियों के बारे में नहीं थी, ये दूसरों का उत्थान करने और उन्हें उनकी पूरी क्षमता का एहसास कराने में मदद करने के बारे में था। उन्होंने अपने समय और संसाधनों का एक महत्वपूर्ण हिस्सा धर्मार्थ प्रयासों, शिक्षा, स्वास्थ्य देखभाल और सामुदायिक विकास पहलों का समर्थन करने के लिए समर्पित किया। जैसे जैसे साल बीतते गए, दुनिया पर डेविड का प्रभाव तेजी से बढ़ता गया।
उनका प्रेरक संदेश लाखों लोगों के दिलों में गूंजता रहा, उनके दिलों में महत्वाकांक्षा की चिंगारी को प्रज्वलित करता रहा। उन्होंने कई सबसे अधिक बिकने वाली पुस्तकें लिखीं, पॉडकास्ट और साक्षात्कारों के माध्यम से अपने ज्ञान को साझा किया और अपने सार्वजनिक कार्यक्रमों के माध्यम से प्रेरित करना जारी रखा। अपने अटूट समर्पण और प्रेरणा की परिवर्तनकारी शक्ति के माध्यम से डेविड ने न केवल अपने जीवन बल्कि अनगिनत अन्य लोगों के जीवन को बदल दिया। उनकी कहानी इस बात का प्रमाण बन गई कि प्रेरणा की आग से जलने पर कोई भी सपना बहुत बड़ा नहीं होता और कोई लक्ष्य बहुत दूर नहीं होता। और इसलिए प्रेरणा देने वाले व्यक्ति डेविड की किंवदंती जीवित रही, प्रेरणा चाहने वालों के लिए एक मार्गदर्शक प्रकाश, संदेह के अंधेरे में खोए लोगों के लिए आशा की किरण। उनकी विरासत हमेशा दुनिया को याद दिलाती रहेगी कि हम में से प्रत्येक के भीतर महानता हासिल करने की शक्ति निहित है, जो एक ऐसी अटल प्रेरणा से प्रेरित है जिसकी कोई सीमा नहीं है। अगर आपको हमारी कहानी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले और ऐसी अच्छी कहानी के साथ।